असलाम अलेकुम दोस्तों वेलकम टू माई चैनल टेक्निकल सेथ दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जानेंगे सौधी रियाल इस्चेंज रेट इंडिया पाकिस्तान बांगलादेश और नेपाल के बारे में कि आज सौधी अरब की कौन सी बैंक क्या रेट दे रही है हमारे चैनल को सस्क्राइब करके बेल आइकन को ओल पे प्रेस करते हैं जिससे आने वाली हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे आपको सबसे पहले तो चलिए दोस्तों बिना वक्त जाय कि वीडियो को कर लेते हैं शुरू तो दोस्तों आज सबसे पहले हम बात कर लेते हैं टेली मनी बैंक पकिस्तान के लिए 40 रूपे 70 प्यसे और इंडिया के लिए 18 00.65 प्यसे इसी तरह से बांगलादेश के लिए 22 रूपे 23 तक्का और नेपाल के लिए 29 रूपे 34 प्यसे और दोस्तों अबम बात कर लेते हैं इमजाज बैंक पाकिस्तान के लिए 40.70 पेसे और इंडिया के लिए 18.65 पेसे इसी तरह से बंगलादेस के लिए 22. as तक्का और नेपाल के लिए 29 रुपे 48 पैसे और दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कि पे एंसीवी बैंक पाकिस्तान के लिए 40 रुपे 48 पैसे और इंडिया के लिए 18 रुपे 40 पैसे इसी तरह से बांगलादेश के लिए 22 रुपे 18 टक्का और नेपाल के लिए 29 रुपे 35 पै और इंडिया के लिए 18 रुपे 63 पैसे इसी तरह से बंगलादेश के लिए 22 रुपे 38 टक्का और नेपाल के लिए 29 रुपे 45 पैसे और दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं वेस्टन यूनियन बैंक पाकिस्तान के लिए 40 रुपे 75 पैसे और इंडिया के लिए 18 रुपे 65 पैसे इसी तरह से बांगला देश के लिए 22 रुपे 45 टक्का और नेपाल के लिए 29 रुपे 50 पेसे और उसके बाद दोस्तों बारी आती है मनी ग्राम बैंक पाकिस्तान के लिए 40 रुपे 78 पेसे और इंडिया के लिए 18 रुपे 70 पेसे इसी तरह से बांगलादेश के लिए 22 रुपे 8 टक्का और नेपाल के लिए 29 रुपे 50 पैसे और दोस्तो अब हम बात कर लेते हैं फावरी बैंक पाकिस्तान के लिए 40 रुपे 80 पैसे और इंडिया के लिए 18 रुपे 76 पैसे इसी तरह से बंगलादेश के लिए 22 रुपे 40 टक का और नेपाल के लिए 29 रुपे 38 पैसे तो दोस्तो उम्मीद करता हूँ आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी दोस्तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ओल पर फ्रेस कर दें जिससे आने वाली इसी तरह की हर न्यू वीडियो का नोडिफिकेशन मिलता रहे आपको सबसे पहले तो दोस्तों ये तो थी आज के रियाल रेट की ताज़ा अपडेट मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए अल्ला हाफीज